Hello everyone, welcome again to my channel. आज हम बात करने वाले हैं करंट के एक बहुत ही करंट टॉपिक के बारे में, तो जिसे देखने के बाद शायद और सुनने के बाद आपको जो नॉलेज मिलेगी उसके बाद आपको अपनी कंट्री हमारे प्यारे भारत से और भी ज़्यादा प्यार हो जाएगा। उत्तर कोरिया ने 11 दिनों के लिए हंसने, शराब पीने, खरीदारी पर प्रतिबंध क्यों लगाया है? यानी कि उत्तर कोरिया, चलिए पहले जान लेते हैं उत्तर कोरिया क्या है। ये North Korea है जिसे हम North Korea बोलते हैं, उत्तर कोरिया को। ये भारत से, हमारा जो भारत है, हमारी कंट्री है, उससे लगभग पाँच हज़ार चौंसठ किलोमीटर दूर है North Korea. जो कि क्या है वहाँ पे North Korea में ग्यारह दिन तक हंसना और ज़ोर ज़ोर से रोना, यहाँ तक कि ड्रिंकिंग और शॉपिंग पे भी वहाँ पे बैन लगा दिया गया। ये बैन क्यों लगा दिया गया है? <clears throat> North Koreans banned from laughing for eleven days. क्यों किया गया है ये बैन? क्योंकि वहाँ पे प्योंगयांग यानी कि जो North Korea की कैपिटल है प्योंगयांग, उसने मार्क किया है टेंथ डेथ एनिवर्सरी को, जो कि लीडर किम जोंग इल की टेंथ डेथ एनिवर्सरी है। अब इनके बारे में जान लेते हैं कि ये क्या है। ये जो लीडर किम जोंग इल है, अभी जो हमारा वहाँ पे जो उत्तर कोरिया है वहाँ पे जो अभी शासन है इस टाइम पे, जो वहाँ का तानाशाह है वो है किम जोंग उन, यानी कि जो वहाँ का राष्ट्राध्यक्ष है जिसे तानाशाह कहा जाता है। North Korea में क्या होता है, वहाँ पे अपने कंट्री, हमारा जो प्यारा भारत है, प्यारे भारत की तरह वहाँ पे लोकतांत्रिक देश नहीं है, वहाँ पे तानाशाही चलती है। तो इस टाइम जो तानाशाह है वहाँ का वो किम जोंग उन है। और ये जो टेंथ एनिवर्सरी मनाई जा रही है, टेंथ डेथ एनिवर्सरी जो मनाई जा रही है, ये उसके फादर की यानी कि किम जोंग इल की टेंथ डेथ एनिवर्सरी है, जिसकी वजह से उसने क्या किया है, इससे पहले वहाँ पे दस दिन तक बैन किया जाता था, लेकिन इस बार ग्यारह दिन तक उसने पूरे कंट्री में North Korea में बैन कर दिया है हंसने, रोने, ड्रिंक करने और शॉपिंग करने के लिए पूरा ग्यारह दिन तक। आप खुद ही सोचिए कि अपने ही देश में अगर ग्यारह दिन तक ऐसा हो जाए, हमें ग्यारह दिन तक ऐसा कुछ करना पड़े कि हम अपने घरों तक में भी हम हंस नहीं सकते, रो नहीं सकते, खा नहीं सकते, पी नहीं सकते, शॉपिंग पर नहीं जा सकते बाहर, तो कैसा फील होगा। ये आपके हिंदुस्तान टाइम्स की हेडलाइन है। ये देखिए लोगों का वहाँ पर ये कंडीशन हो जाती है, लोग जब अपनी मर्जी से नहीं जी पाता। आप खुद ही सोचिए कि एक आज़ाद पंछी जो आसमान में उड़ रहा होता है और उसको जब पिंजरे में कैद कर दिया जाता है तो उसकी क्या कंडीशन होती है। जान लेते हैं कुछ। North Koreans mother faces prison for saving her children, यानी कि North Korea में क्या होता है। North Korea में एक ऐसे किया जाता है वहाँ पे कि हर घर में एक तो वहाँ पे जो वहाँ का तानाशाह होता है, यानी कि इस टाइम जो तानाशाह है किम जोंग उन, उसकी और किम जोंग इल यानी कि उसके फादर का पोर्ट्रेट होना बहुत कंपलसरी होता है वहाँ पे, उनका पोर्ट्रेट घर में लगा हुआ होना चाहिए। ऐसी ही एक इससे जुड़ी हुई स्टोरी है जो कि नॉर्थ North Korea में एक मदर थी, उसके घर में अचानक से आग लग गई थी, तो उसने क्या किया था, अपनी दो बेटियों को, उसके दो बच्चे थे, उसको उन्होंने बचाया आग में जलने से।
बजाय इसके कि उन्होंने क्या किया था, instead of portrait of Kim Jong Il, जबकि किम जोंग इल का जो पोर्ट्रेट था उसे ना बचाकर उस माँ ने अपने बच्चों को बचाया था, जिसकी वजह से उस माँ को प्रिजन यानी कि उसको जेल में डाल दिया गया था, उसको पनिशमेंट दिया गया था, सजा मिली थी उस पोर्ट्रेट को ना सेव करने की। ऐसी वहाँ पे होता है North Korea में, इस तरह की लोगों की ज़िंदगी है। ये पोर्ट्रेट है, ये पोर्ट्रेट कंपलसरी है अपने घर में लगाना वहाँ पे किम जोंग इल का और किम जोंग संग का, इन दोनों का पोर्ट्रेट वहाँ पे लगा हुआ होना चाहिए। और अभी जो वहाँ का तानाशाह है किम जोंग उन, उसका। इसके साथ ही ये देखिए आप वहाँ पे इस तरह से मतलब तानाशाही वहाँ पे ये है कि एक ही फैमिली के लोग जो हैं वही तानाशाह चले आ रहे हैं। सबसे पहले ये जो अभी किम जोंग उन जो है ये वहाँ पे तीसरा तानाशाह है वहाँ का, ये तीसरा है। इससे पहले सबसे पहला जो वहाँ पे तानाशाह यानी कि जो फर्स्ट लीडर था वो किम इल संग था। उसके बाद यानी कि ये जो किम इल संग था ये अभी जो तानाशाह है किम जोंग उन का ये ग्रैंडफादर था। उसके बाद सेकंड जो लीडर था वो किम जोंग इल था, जिसकी डेथ एनिवर्सरी अब वहाँ पे मनाई जा रही है, जो कि फादर, फादर था किम जोंग उन का। तो इन लोगों के वहाँ पे इस तरह से स्टैचूज़ भी <laughs> जगह जगह पे बने हुए हैं। ये इनकी फैमिली है, आप देख सकते हैं किम फैमिली ट्री बनाया गया है यहाँ पे, आपको दिखाई देते हैं। ये किम जोंग उन है जो अभी का वहाँ पे प्रेजेंट में तानाशाह है, और ये है किम जोंग इल, इसकी डेथ एनिवर्सरी मनाई जा रही है, जिसकी वजह से वहाँ पे बैन किया गया है पूरे 11 डेज़ के लिए। और बाकी यहाँ पे बताया गया है ये जो लास्ट में है संग, ये ग्रैंडफादर है। अभी जो ये किम जोंग उन है, अभी इसकी सिस्टर भी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो किम जोंग उन उन है, इसका एक बेटा है और एक बेटी है। ये इसका बेटा है, ये बेटी है। अगर इसी तरीके से जो पारिवारिक चीज़ें चली हुई आती हैं, अगर इसी तरह से होता रहा तो मे भी देखा जा सकता है कि आने वाले समय में किम जोंग उन का जो बेटा है इसका किम जोंग चिल हो सकता है इस ये आगे वाला तानाशाह वहाँ का हो। Kim Jong Sung and Kim Jong Il portraits ये इस तरह से हर घर में मिलते हैं, यानी कि जो अभी का जो तानाशाह है उन, उसके पिता का और उसके ग्रैंडफादर का, यानी कि इल और संग, इन दोनों के वहाँ पे पोर्ट्रेट मिलते हैं। इस पोर्ट्रेट से जुड़ी हुई एक और स्टोरी है, उसके बारे में भी बात करते हैं कि वहाँ पे क्या है, जैसे कि इन पोर्ट्रेट्स को लगाना कंपलसरी है, तो एक बार एक व्यक्ति ने क्या किया था, वहाँ पर बाढ़ आई थी, एक बार बाढ़ आने पर वहाँ पर एक आदमी ने अपनी जान की परवाह किए बिना, यानी कि उसने ये भी नहीं सोचा कि मैं मर सकता हूँ, लेकिन उसने अपनी जान की परवाह किए बिना ये जो पोर्ट्रेट लगे हुए थे, यानी कि जो तस्वीरें थी किम जोंग इल और किम जोंग संग की, उसने क्या किया था, इन दोनों तस्वीरों को बचाया था। इसको बचाने के चक्कर में वो जो व्यक्ति था उसकी जान चली गई थी। तो सरकार ने उसके मरने के बाद भी उसकी बहादुरी को, यानी कि उसको शाबाशी दी थी और एक स्कूल का नाम उसके नाम पे रख दिया गया था। यानी कि वहाँ पे अगर कोई इन पोर्ट्रेट को बचा लेता है तो वो एक तरह से बहादुर कहलाता है और जो कोई इन पोर्ट्रेट को बचाने में नाकामयाब होता है तो उसको वहाँ पे पनिशमेंट दिया जाता है। खुद कुछ ऐसी स्टोरी है वहाँ की, ऐसा वहाँ पे लाइफ है लोगों की, जीना ऐसी तरह से उनको वहाँ पे जीना पड़ता है, अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से नहीं जी सकते हैं। बजाय इसके हम लोग इंडिया में रहते हैं, हमारे यहाँ पे लोकतांत्रिक देश है, हमको बहुत खुशी होनी चाहिए कि हम इतने प्यारी कंट्री में रहते हैं। हमारा जो प्यारा भारत है, इतनी अच्छी कंट्री हमें रहने के लिए मिल-, मिली है, इतनी अच्छी कंट्री में हम लोगों ने जन्म लिया है जहाँ पे हम अपनी मर्ज़ी से कुछ भी कर सकते हैं। तो I hope आपको थोड़ा सा पता चला होगा कि बाकी जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे कैसा शासन है और अपने देश में आप कितनी खुली हवा में जी रहे हैं, आज़ादी के साथ जी रहे हैं। So thanks for watching my video, have a great day, God bless you all.